संगर्स, जिसके बिना हम जिन्दगी में कुछ भी हासिल नहीं कर सकते हैं किसी भी मंजिल को पाने के लिए संगर्स उतना ही जरूरी है जितना कि मेरे दोस्त हमें जीवी तरने के लिए हवा की जरूरत होती है कभी भी यह मत सोचे के संगर सिप तुम्हारे लाइफ में है आज तुम जो भी सकस्पूल लोग को जानते हो दोस्त उनके भी लाइफ में संगर समय रहा है दोस्ता जो भी तुम्हारे लच्छे हैं जो भी तुम्हारे सपने हैं अगर उसको पाने के लिए प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो उसका मतलब ये नहीं कि हम उसे छोड़ दें, एको ठोकरे लगने का मतलब ये नहीं कि हम चलना छोड़ दें, बलकि ठोकरे लगने का मतलब ये होता है कि हम समझ जाएं, और ज्यादा समझदारी और सबधानी बरतें आज से तुम अपने आपको जितना इस मेहनत के आग में तपाओगे, कल तुम्हारी काम्याँ भी उतनी बड़ी होगी, क्याते है न किसी भी उगरेंट सकस के पीछे सालों की मेहनत होती है, जिन्दगी खेलती भी उसी के साथ, जो खिलाडी बहतरीन होता है, दर्द सब के एक कलकर अपने लच्छ की और बढ़ना पड़ेगा, अगर सफलता पानी है मेरे दोस्त, तो कभी भी बक्त और हालत में रोना नहीं, मंजिल भले ही दूर सही, पर घबराना नहीं, दोस्त, जिस भी लच्छ के लिया इस तुम भाग रहे हो, उसे तुम्हें हासिल कर नहीं होग हमा सफल तब होते हैं, जब हम ये सुच लेते हैं कि अब हम जीत नहीं सकते हैं, जो मंजिल को पाने की चाहत रखते हैं, वो समंदरों पर भी पत्थरों का पूल बना देते हैं, खुद से ये बात एक बात जरूर बोलो, मैं वो खेल नहीं खेलता, जिसमें जितना फिक्स ह क्योंकि जितने का मज़ा तब है, जब हारने का रिक्स हो, बहुत अगरा इस तुम्हारे लाइफ में मुसीबते हैं, तो कोई बात नहीं, बस उमीद मत छोड़ना, तुम्हारे भविस्ते जरूर बहतर होगे, कहते ना तकदिर बदल जाती हैं जब इरादे मजबुत हो, ब अब तक के लिए जहीं बंदे मातरम